प्रदर्शन पर ट्वीट कर कंगना कई लोगों के निशाने पर आ गई ऐसा कहा जा रहा है कि प्रदर्शन में शामिल एक बुजुर्ग दादी के लिए कंगना ने अपशब्द कहे हैं जिसके चलते हर कोई उनकी आलोचना कर रहा है वहीं अब इस मामले को लेकर बॉलिवुड आक्टर दिलजीत दोसांच और कंगना ट्वीटर पर बुरी तरह से भिड़ गए हैं दरसल हाली में कंगना के दादी वाले बयान पर दिलजीत दोसांच ने कंगना को नसीहत दी कि बंदे को इतना अंधा नहीं होना चाहिए लेकिन कंगना इस पर बुरी तरह से भिफर गई उन्होंने ट्वीटर पर ही दिलजीत दोसांच पर पलटवार करते हुए जवाब दिया और दिलजीत को करन जोहर का पालतू बता दिया कंगना ने ट्वीट कर ले खा ओ करन जोहर के पालतू जो दादी शाहीन बाग में अपनी सिटीजन शिप के लिए प्रोटेस्ट कर रही थी वही बिलकिस बानो दादी जी फार्मर्स के MSP के लिए भी प्रोटेस्ट करती हुई दिखी महिंदर कौर जी को तो मैं जानती भी नहीं कंगना के इस ट्वीट पर दिलजीत ने भी पलटवार किया है और लिखा है तूने जितने लोगों के साथ फिल्म की तू उन सब की पालतू है फिर तो लिस्ट लंबी हो जाएगी मालकों की जूट बोलकर लोगों को भड़काना और एमोशन से खेलना वो तो आप अच्छे से जानती हो इसके बाद कंगना ने फिर से जवाब दिया और ट्वीट कर लिखा सुनो गिदो मेरी खामूशी को मेरी कमजोरी मत समझना मैं सब देख रही हूँ किस-किस तरह से तुम जूट बोलकर मासूमों को भड़का रहे हो और उनका इस्तिमाल कर रहे हो जब शाहीन बाग की तरह इंधरनों का रहस से खुलेगा तो मैं एक शांदार स्पीच लिखूंगी और तुम लोगों का मूँ काला करूंगी बता दें कि कंगना ने कुछ दिन पहले किसाना अंदोलन में शामिल हुई बुजर्ग महिला को सी-ए प्रोटेस्ट की बिल्किस बानो बताया था साथी मजाग उडाते हुए लिखा था कि वो सौर रुपे में प्रोटेस्ट करने पहुँच जाती है इस पर ट्रोल होने के बाद कंगना ने ट्वीट तो डिलीट कर दिया लेकिन आलोचनाएं कम नहीं हुई दिलजीत दोसांच के अलावा इमांची खुराना और प्रिंस नरूला जैसे स्टाज ने भी कंगना पर तंज कसा है वैसे कंगना और दिलजीत केस ट्वीटर बॉर पर आपका क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताएं साथी बॉलिवुड से जुड़ी खबरों को जानने के लिए आप हमारे साथ बने रहे हैं